सितंबर में बहुत सी बाइक्स का प्राइस फिर से एक और बार बढ़ा है और बहुत सी न्यू बाइक्स भी लॉन्च हुई है। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ best bike under 2.75 lakh. सितंबर में बहुत सी बाइक्स का प्राइस फिर से एक और बार बढ़ा है और बहुत सी न्यू बाइक्स भी लॉन्च हुई है। और ऐसे में ऐसी कौन सी बाइक है जो आज ढाई लाख से लेकर 2.75 लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज में आ जाती है, वो मैंने अपने ये वीडियो के अंदर शेयर किया है। वैसे भी फेस्टिव सीजन चालू हो गई है और ऐसे में बहुत सी कंपनियों ने बहुत सारे ऑफर्स भी देना स्टार्ट कर दिया है, तो एक बार उनको चेकआउट करना मत भूलिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि ये वीडियो में से कौन सी बाइक आपको पसंद आई या फिर कौन सी बाइक आप लेना चाहोगे, ये मुझे नीचे comment करके बता देना। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं एंड स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो नंबर आठ पर है जावा पेराक। ये एक क्रूजर बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको क्रूजिंग करनी पसंद है और एक अच्छा एंड पावरफुल इंजन चाहिए। तो पेराक का latest on road price range है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty three thousand से लेकर two lakhs and fifty six thousand के बीच में। बाइक की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है एंड इसके अंदर कलर के ऑप्शन आपको ज़्यादा नहीं मिलेंगे। पेराक में आपको 334 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 30.2 bhp का एंड 32.72 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करेगा 28 से लेके 30 के एमपीएल के बीच में। इंजन इसका पावरफुल है और इंडिया में ये सेगमेंट में ओनली कुछ क्रूजर बाइक्स है जिनके अंदर आपको लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा। पेराक में ओनली सिंगल सीट का ऑप्शन अवेलेबल है अभी के लिए और इसका वेट है 185 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। ऑलमोस्ट सेम प्राइस रेंज में एक और बाइक आती है जिसका नाम है जावा 42 बॉबर, बट इसके अंदर आपको बहुत सारे कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर चाहिए तो आप उसके लिए जा सकते हो। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर सात पर है होंडा C B three hundred F. ये एक स्ट्रीट बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको एक ट्रस्टेबल एंड रिलायबल बाइक चाहिए with good features and good build quality. C B three hundred F का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and seventy two thousand से लेकर two lakhs and seventy five thousand के बीच में। दिखने में इसका लुक बहुत ही अच्छा है और शार्प स्टाइलिंग अट्रैक्शन का कारण बनती है और इसके अंदर आपको फीचर्स भी बहुत ही अच्छे मिल जाएंगे। C B three hundred F में आपको two ninety three point five two C C का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.13 bhp का एंड 25.6 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और यस, ये इंजन का पावर थोड़ा सा कम है बट माइलेज इसका अच्छा है, लाइक 30 से लेके 33 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है और इसकी टॉप स्पीड भी बहुत ही अच्छी है। C B three hundred F का वेट है 153 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा।
कुछ न्यू एंड अगर आपको कुछ बोल्ड चाहिए तो ये बाइक आपके लिए है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर छह पर है हस्कवर्ना स्वार्टपिलेन 250। ये एक स्ट्रीट बाइक है और इसके अंदर एक और मॉडल है जो कि है कैफे रेसर। ये बाइक उनके लिए है जिनको कुछ डिफरेंट चाहिए, like good engine performance and good features and very cool looking वाली बाइक। स्वार्टपिलेन में आपको 248.76 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 30.84 bhp का and 24 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 28 से लेके 30 kmpl के बीच में। ये इंजन की पावर डिलीवरी बहुत ही क्विक है और इंजन भी रिफाइंड है। बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है और स्टाइलिंग भी यूनिक है। स्वार्टपिलेन का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and sixty four thousand से लेकर two lakhs and seventy thousand के बीच में। बाइक का वेट है 162 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। सीट हाइट इसकी थोड़ी सी ऊपर है एंड पिलियन की सीट का कंफर्ट थोड़ा सा कम है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर पांच पर है सुजुकी वी स्ट्रोम एस एक्स 250। ये एक एडीवी बाइक है और ये बाइक बिगिनर्स एडवेंचर टूरर के लिए बेस्ट चॉइस है क्योंकि इसमें आपको अच्छा एंड स्मूथ इंजन मिल जाएगा जो कि रिलैक्स पावर जनरेट करता है। वी स्ट्रोम 250 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty four thousand से लेकर two lakhs and sixty thousand के बीच में। सिटिंग पोजीशन इसकी अच्छी है और सस्पेंशन भी इसके अच्छे हैं एंड लेटेस्ट फीचर्स भी आपको इसके अंदर अच्छे मिल जाएंगे विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। वी स्ट्रोम में आपको 249 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 26.1 bhp का and 22.2 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है। ये इंजन स्मूथ है बट गियर्स इसके थोड़े से हार्ड शिफ्ट होते हैं। बाइक का वेट है 167 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा और साथ में इसकी ब्रेकिंग की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर चार पे है येज़दी एडवेंचर। ये एक एडीवी बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको ज़्यादा करके टूरिंग करनी है तो, क्योंकि इसके अंदर आपको एक अच्छा एंड पावरफुल इंजन मिल जाएगा जो आपको हेल्प करेगा टूरिंग करने के लिए और अच्छे फीचर्स भी मिल जाएंगे। येज़दी एडवेंचर में आपको 334 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 29.89 bhp का एंड 29.84 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 28 से लेके 30 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन स्मूथ है एंड रिफाइंड भी है बट अगर आप ध्यान से देखो तो ये बाइक कुछ कुछ हिमालयन जैसी ही लगती है। येज़दी एडवेंचर का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty six thousand से लेकर two lakhs and sixty two thousand के बीच में। बाइक का वेट है 198 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ साथ स्विचेबल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर तीन पे है रॉयल एनफील्ड मीटियोर 350।
ये एक क्रूजर बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको एक कंफर्टेबल बाइक चाहिए फॉर लॉन्ग राइड या फिर सिटी राइड करने के लिए। मीटियोर 350 में आपको 349 सीसी का air and oil cool engine मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.2 bhp का and 27 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 33 से लेके 36 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन स्मूथ है एंड इसकी पावर डिलीवरी भी अच्छी है। बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है और सीट हाइट इसकी लो है। इसका वेट है 191 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। मीटियोर 350 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty one thousand से लेकर two lakhs and seventy five thousand के बीच में। हाई रेव्स पर आपको इंजन में थोड़े बहुत वाइब्रेशन मिल जाएंगे और इसकी क्रूजिंग स्पीड भी थोड़ी सी कम है, बट राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए भी ये बाइक कंफर्टेबल है। Best choice for long distance travelling या फिर हाईवे क्रूजिंग। चलिए तो नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर दो पे है होंडा हाइनेस CB 350। ये एक स्ट्रीट बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको एक कंफर्टेबल बाइक चाहिए तो, बट उसके साथ साथ आपको एक अच्छा एंड स्मूथ इंजन चाहिए और बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी चाहिए तो CB 350 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty three thousand से लेकर two lakhs and sixty thousand के बीच में। सेम प्राइस रेंज में आपको CB 350 RS भी मिल जाएगी। दिखने में ये बाइक अच्छी लगती है और कुछ मॉडर्न फीचर्स भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। दोनों भी बाइक्स के अंदर आपको सेम इंजन मिल जाएगा, लाइक 348.36 सीसी का एयर कूल इंजन जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.78 bhp का and 30 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 33 से लेके 36 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन थोड़ा बेटर पावर जनरेट करता है मीटियोर से और इंजन की रिफाइनमेंट भी थोड़ी सी बेटर है। इसका वेट है 181 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। सब चीज ठीक है सिर्फ एक चीज को छोड़कर, और वो है कि इसकी पिलियन की सीट थोड़ी सी छोटी है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो फाइनली नंबर एक पर है रॉयल एनफील्ड हिमालयन। ये एक एडीवी बाइक है और ये बाइक उनके लिए है जिनको हार्ड कोर ऑफ रोड करनी है या फिर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग ज़्यादा करनी है तो, या फिर लेह लद्दाख की बाइक राइड करनी है तो ये बाइक परफेक्ट चॉइस है। हिमालयन में आपको 411 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.3 bhp का and 32 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 30 से लेके 33 के एमपीएल के बीच में। इंजन का टॉर्क बहुत ही अच्छा है जो आपको हेल्प करेगा एक्स्ट्रा लोड कैरी करने के लिए। इसकी सीटिंग पोजीशन बहुत ही कंफर्टेबल है एंड ये बाइक एक परफेक्ट एडीवी बाइक है। हिमालयन का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर two lakhs and seventy three thousand से लेकर two lakhs and eighty seven thousand के बीच में। कुछ अच्छे टूरिंग के फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। बाइक का वेट है 199 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ साथ स्विचेबल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा।
So guys that's it from my side. अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट है तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मैसेज कर सकते हो। Thank you so much guys for watching, bye bye and congratulation for your new bike.